यो वाट्स आप गाईज कैसे आप सो भी लोग वेलकम बैक टू अनेदर गेम फ्लेयर वडियो तो आज हम लोग दुबारा से कहने जा रहे हैं कर मेकानिक सिमिलेटर तो जैसे कि आप लोग को याद होगा कि काफी टाइम पहले मैंने जंक्यार जाके एक पुरानी टूटीवी एक्सिडेंटल लंबोगनी पर्चेस करी थी फिर उसको अच्छे से रिपेर करके बेच दिया था आज भी मैं कुछ ऐसा ही करने वाला हूं बट इस बारी कार डिफरेंट होगी और राइट गाईज वेलकम बैक टू मैं गराज तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि कार इसका मतलब शाद आप लोग समझ गयोंगे एक कार डिफरेंट है तो उसका एंजिन डिफरेंट है उसके सारे बोड़ी पार्ट उसके टायर सब कुछ डिफरेंट है यानि मोडिफिकेशन भी बहुत डिफरेंट लेवल होने वाला है लेकिन मैं आप लोग को बता दू कि य इसा मज़ा गेम नहीं है कि एक स्क्राप याट से तूटी वी गाड़ी लाए उस पर चार पेंट हमारे टायर जोड़े बोनट जोड़ा और गाड़ी बन गई भाई इसमें एंजिन की प्रॉपर डीफ मोडिफिकेशन होती है एक एक नट जैसा रियल लाइफ में होता है न इस प्यारे से गिराज का तो स्टार्टिंग करते हैं मेरे बैड से यह जो अपर आप देख पा रहे हो यह अपना बैड यहाँ पर थोड़ा सा एंट्रटेन्मेंट के लिए टीवी स्पीकर्स वगारा लगा रखे हैं यहां से नीच आएंगे तो यह है अपना ओफिस चाहा वाश वगारा खरे जाता है और इसके बाद अगर मैं आपको आगे लेकर चल यह तो अपना वेराऊ से चोटा सा आप देख पार इसके उदर कुछ एक्स्ट्रा सम्मान है यह अपना वर्क बैंच या रिपेर बैंच आप लोग कह सकते हो यहां पर चोटी मूटी पार्ट्स अगरा रिपेर होते हैं और इस तरफ में यह वाला एरिया एक चोटा सा रन कराने के लिए गाड़ी को यहां से वहां तक के लिए यहां पर भी बेसिक टेस्टिंग होते वो सभी आपको पता चल जाएगी खैर अभी बात ही बहुत ज़्यादा होगी और यह थोड़ा हाथ दोने के लिए हाँ तो ठीक है पहुत सारी चीज़ है सारी भी आपको पता चलते जाएगी बट सबसे पहले चोलते हैं जंक याट पे एक कोई पुरानी घटिया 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 नी एक पुरानी बेकार बढ़िया गाड़ी धुनने के लिए लिए लेट्स को और राइट तो यह है अपना जंक याट जहां पे आप लोग चारो तरफ पुराने घटिया टूड़े फुटे अक्जिदेंटरल वीकल्स और उनके बॉड़ी पार्ट्स का पहाड देख पा रहे हों के बाकि यह भी न मुझे आती एक मस्त कार यहां पे निज़र आगे कोन से कार है बो फोर्स कार तो जसका इंजन पाउरफुल हो यह कौन सा इंजन लगा हुए मेरे को थोड़ा सा इसका इंफोर्मेशन लेना है ओवर्वीव मोड यह एक वीट इंजन है फाइस आप गाड़ी पाउरफुल है सची में बहुत जादा बली देखने में पुरानी से है वाकि यार थोड़ी या बहुत जादा पुरानी का रही ओर एक सिकिंड यहाँ पर है एक बुगाटी वैट यह कोण से है बुगाटी शेरान रट डू यह बहुत जादा पुरानी है और इसके गेट भी मेंस है एक सीट है दूसरी सीट भी लग रहा है चोरी हो गई बाक साइड भी टूटी पड़ी है पूरी फ्रेंट में बैटरी बच्छी है यह बचा है और गाड़ी का एंजन इसमें तो शायद से डबलू 16 होता है ना पुगाटी में मेरको अच्छा सी आदिया आप लों कॉम आइनो कि बहुत जादा टाइम लगेगा इसे ठीक करने में क्योंकि ओल्मॉस्ट इसकी हर एक चीज कराब है इंजन में मुझे बैटके पूरा का पूरा री बिल्ड करना पड़ सकता है इसका ठीक है एक बार ही इसको यह वाला मैंने कार एक बार भी चुट अपने पासने आइस देखो उटल्टी अच्छे ऑप्शन मिल चुके हैं मैंको बुगाटी मिल गया है और फरारी यहां पर यह कौन सा कार है सकुरा मौट नहीं आ तहल बुगाटी फरारी खड़े तो यह उप्शन तो मिरे को समय नहीं आ रहा है जंक यार भी अच्छी से और एक्स्प्लोर कर लेते हैं, क्या पता लैंबो और या कुछ और अमेजिंग भी मिल सकता है आगे तो कोई भी कार नी है यार, उल्टा दूर दूर तक का पूरा एरिया खाली पड़ा है बाके ही ये जो कार है ना, इसको कार में मत काउंट करो, ये एक जंक है जिसमें पुरानी गाड़ी के पार्ट्स को मैं रिपेर करके यूस कर सकता हूँ इतनी पुरानी गाड़ी की पार्ट्स मेरे किसी काम के नहीं है फिलाला भी यहां से मैं तोरा सा और आगे बढ़ता हूँ यार मेरे को ऐसा लग रहा है ना सारे के सारे मेकानिक्स बढ़िया बढ़िया गाड़ी और मेरे लिए ये सारा गटी है गटी है कबार छोड़ गए है वैसे बुगाटी लैंबो कबार निया क्या यहाँ पर अभी मुझे एक तगडी कार मिल चुक है और यह शाद से फोर्ड मस्तांग है लेट्स कू यह बहुत तगडी कार है बागे दिखे दिये कि इस गाड़ी में एंजिनी नी है कोई भाई यह बहुत गलत बात है एक अच्छी कार मिली बट इस कार का कोई एंजिनी ले गया है तो मेरे साब से कार हमारे लिए भी एक धाँ चाहिए इसके टायर वगएरा मैं क्या ही करूँगा ठीक करके अभी मुझे चाहिए तो एक ऐसी कार चाहिए है एलीस थोड़ी बहु आफ यह सब्टाइब करें यह एक उट्मेटिक एलेक्ट्रिक कर और इसकी स्पीड बहुत जाद है यह तकिम लग रही है इस गाड़ी में क्या क्यों पीछे तो खार क्या यह होता पीछे से नहीं मुझे घाड़ी को आगा सब्सक्राइब है जो बंदा आधा अधा उदूर बहुत बुरा पिटेगा मतलब उसने गाड़ी इधर से सही चोड़ी है बट उधर से देखो उधर का गेट भी गायब है सब गायब है शीशे वीशे सब ले गया मेरे को समय नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए मेरे पास इससे बेस्ट ऑप्शन है बुगाटी शिरॉन ला पता नहीं किसे आपसे बाकी ओवरल कंडिशन 9% है ठीक है यार अच्छे से करेंगे ठीक और गाड़ी का प्राइस 29,725 ओल्मुस्ट 30,000 डोलर की खटिया खचाड़ा सोना मोना लगा हुए कह नीचे कर चोड़ो यार अभी से पर्चेस कर लेता है सस्पेंशन भी सारे घिस और यह कारना उस जंक्यार में पड़े पड़े बारिश में बीग बीग के पूरी की पूरी रस्ती हो गई है यह देखो कोई एक पार्ट या तो यह रस्ती है हो सकता है कीचड़ भी चिपका हो बढ़ आँ देखने में तो आसा लग रहा है रस्ती है कैर वो तो भी मिरको एस देखने के जुरूत नहीं है काम करता हूँ तो अब अइस कार को मूव करते सिधा लिफटर पर मूव कार मैं से एक काम करते हैं सबसे वहरे ना गाटी को आप लिफट करके नहीं इसके टायर निकालते एक एक पार-करते वůए चलेए मुझे ने पहले गारी को दूर सबसे बहले में तर रिमुव कर हूंगा तो टार मूब्स करने के लिए सबसे बहले में इन इस क्रीव को यहां से निकाला होगा एक दो तीन जारद सारा काम मैं तोड़ा सा स्लोग यह 무엇 पहले हम कितना स्थ फास करते थे उस सारा कमब्तिक Whatever बस आध बिटाए ही है उसके बाद सब कुछ फास्ट फास्ट होने लग जाएगा बाकि इदर आप लोग देख पारे हो भाई कि अभी आपको समझ आ गया होगा कि इस कार में कितना जादा डीप में काम हो रखा है मतलब जो एक रियल लाइफ में रियल कार में होता है बाकि जनको आता होगा उनको तो खैर क्याही बताने की जुरूत है यहां पर अभी इतना रिमूव करने के बाद यह वाला जो डिसक है मुझे यह रिमूव करना है तो शायद से यहां पर तो कोई उसक्रीव नहीं है ओ तो अब मुझे ना यह आउटर टाय रोड निकालना यहाँ से निकलेगी वीला बेरिंग अब इसके बाद एक पार्ट यहां के टायर के हटना स्टार्ट हो जाएंगे पीछे दो नट्स है इसको भी निकालता हूं नट अलग होते हैं बोल्ट अलग होते हैं मैं दोनों को कभी को बार सेम बोल देता हूं तो जादा कन्फ्यूज मैं तो न यह निकालने के लिए मुझे नीचे थोड़ा सा यह सब रिमूव करने होंगे वागी ठीक है अभी यहाँ पर जो रबर बुशिंग होते हैं मुझे य यहाँ का काम है अभी जिस तरीके से में राइट साइट का टायर एंड सपेंशन रिमूव कर हैं मुझे वैसी लेट साइट पर होगा तो फढ़ाफट यहां से स्थार्ड करते हैं सबसे बहले टायर को रिमूव करना यह निकाल दिये मैंने समझ के नट निकलनी पा रहे है सबसे बहुत आएगा ना वान टू टू ट्री ओपन करने के बाद इसके बाद आएगा ब्रेक के कैलिपर्स यानि जो ब्रेक पैड़ा उसका कवर अब उसके बाद यह ब्रेक पैड और पिर आती है ब्रेक के डिस्क दैन आउटर टाय रोड को भी मैं नीचे से निकाल देता और यह है फ्रेंट ड्राइव एक्सल ए तो इसको निकालते हैं पहले ताकि पूरा पीछे तक का डिटाच हो जाए अब यहां से मैं शॉक अबजर्व को निकाल लेता हूं वैसे है इतना मस्ती में रहना यह सब जो मैं निकाल लाँ ना यह रिपेर करके वापस लगाना भी हैं जैसे हमने बाकी टायर्स को रिमूव कर रहा था निकालूँ आज फूल स्पीड में लेट्स को गाइस तो अभी तो मैं बहुत जादा फास्ट हो गया हूं एक सस्पेंशन रिमूव करने में पता भी नी चला सारी चीज़े रिमूव कर दी बाकी यह देखू गाइस यह का वी 6 एंजिन और सामने जो आगे वाला था वो था गेर बॉक्स तो अभी मुझे इस एंजिन को पूरा रिपेर करना होगा बट रिपेर करने से पहले मुझे से यहां से हटाना होगा खें ठीक है उसके पहले यह जो एक लास्ट आयर बचायना इसको अब एक बार यह आप बट वी लप से पहले यह वाला जो बॉल्ट है ना मुझे यह नट निकालना है और यहां पर अंदर बेरिंग है वो हटेगी दैन उसके बाद वी लप बी और इसके तीनों के तीनों नट यह भी हट गए अब इसके बाद आता है नकल कवर इसको उट आ दिया और समनलों गाड़ी को पूरा का पूरा खोल दिया है अब एक काम करता हूं इस वाली जो गाड़ी का एंजन है इसको एक क्रेंपर लेकर आते हैं मतलब यह एंजिंन को रखके बना सकते हैं रिपेर कर सकते हैं बर्ट इस वाले इंजिन को नए उन बनाने से बेले मुझे निकालना जाके pull out दबाना है और अब गाड़ी के इंदर को हैं ईनिå Hasham जायों तो इस अंचन को रिपेर कर सकता हूं यहां पर माउंट करके यहां पर enc time को और Fаже करने बैठाना ना लुख़े हम लग सकता है लुखान नवम मैं यक निव V6 engine, यह वाला जो है, यह 14 DOHC का है, बट नहीं, हमें यह वाला इस गाड़ी में नहीं चलेगा, मुझे as it is वही engine बनाना होगा, जो मैंने उस गाड़ी से बाहर निकाला है, पता कर लेता हूँ कि आखिर उसमें कौन सा engine लगा था, हमें जाने ग्रुप्स में, और उसमें था V V6 DOHC charge, okay, CHG charge से charge ही होता होगा, let's go, create new engine, यहाँ पर बहुत अलग अलग टाइप के है, 14 SOHC, 16 और V8, बहुत powerful engine भी मैं लगा सकता हूँ, शायद इस गाड़ी में, बट फिर पता नहीं ना भाई, गाड़ी का अलग ही हालत हो जाए, बाकि यह वो engine V6 DOHC, तो यह engine मुझे यहाँ पर बनाना है, अब इस engine को complete करने के लिए मुझे बहुत सारा समान करीदना होगा, और उन सभी समान को assemble करने में बहुत जादा time लगने वाला है, तो मैं सुचरूँ कि क्यों ना पहले गाड़ी का exterior complete कर दिया जाए, क्योंकि इसे complete करने में बहुत कम time लगेगा, और यह होते ही ऐसे लगे कि गाड़ी बस बन गी समलो, बट में पार्ट जो अंदर के वो मैं कर दूंगा, आराम से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ठीक है अभी देखो सबसे पहले नहीं जितने भी खराब चीजे इसको निकालता हो मैं गाड़ी से बहुत गंदी लग रह सब कुछ निया खरीदना होगा, मैंने सब कुछ यहां से निकाल दिया है, अभी गाड़ी में काफी कुछ बचा हुआ है, यह जो पीछे की दो सीट्स हैं, यह निकाल देता हूँ, ABS module, याद है जब हम लोग Lamborghini बना रहे थे, इसने कितना परिशान कर रहा था, मतलब यह नि देखा जाना, गाइस यह देखो, गेर बॉक्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पुरा चमक रहे, मैं ऐसे नहीं चेड़ने वाला, उसका कोई पार्ट वगरा भी मिस नहीं है, मैंने पूरी गाड़ी खोल के रख दिया, अभी तो इससे लग भी नहीं कोई कार है, बससे रिपेर करने वाला हूँ, गाड़ी का हूट सा 25 डॉलर में रिपेर हो जाएगा, 100% यह ठीक हो चुका है, एक काम करता हूँ, जितनी खराब चीज़े हैं, सारी की सारी रिपेर करते हैं, इसमें काफी सारा पैसा खराब होने वाला है, बट यप, नया खरीजने सो तो यह है, जितनी चीज़े मैंने गाड़ी से डिससेंबल करी थी, सारी की सारी रिपेर कर दिया है, एक काम करता हूँ, यहाँ पर असेंबल करके देखते हैं कि कैसी वो दिखने वाली है, वाकि क्या यह, इंटीरियर असेंबल करना है, यहाँ पर यह वाला गेट है, 100% यह थीक नहीं होने वाला शायद, मुझे फेंडर नहीं ही खरीदने पड़ेंगे, यह रिपेर नहीं होगा, एक काम करता हूँ, खराब चीज़े जितनी भी हैं, वो सारी के सारी सारी सेल कर देता हूँ, बाकि जो सस्पेंशन की चीज़े थी थी ना, वो काफी सारी ठीक हो यह थीक नहीं हुआ था, तो अभी काम करता हूँ, चलके ना, फड़ा-फड़ से मैं नया समान खरी देता हूँ, बट, उससे पहले जो फालतु समान है ना, बोडी का जैसे, यह जो टैसला का अपना ट्रंक था, यह खराब है, इसको बेच देता हूँ, 17 डॉलर का गाड़ करके यहाँ पर, बंपर भी नहीं था भाई, आगे का तो यह बंपर लेते हैं, बाइदवी, यहाँ पर 3-4 टाइप के बंपर है, मैं चाहँ तो यह वाला ले लेता हूँ, यह ज़्यादा अच्छा है, बट, महंगा यह वाला है, तो अभी महंगी गाड़ी बनानी है, मैं यह वाला परचेस करूँगा, RWD Electrical, मोटर भी खरापती, Tesla का जितना समाने हैं, मैं सारा लेने वाला हूँ, ट्रंक मुझे 3-4 टाइप के मिलने है, किसी-किसी में स्पोईलर्स लगा हूँ है, और कुछ-कुछ स्टॉक है, एक काम करता हूँ, इसमें बहुत लाइट परचेस करने थे, एक रियर वाला है, और एक फ्रेंट वाला लेना है, गाड़ी में बंपर जो होता है, बाक साइड पर भी खरीदना है, यह थोड़ा स्पोटी लुक दे रहा है, तो यह ले लेते हैं, और इस गाड़ी में कुछ थाही नहीं है, क्यों खरीद के लिए आए इसे, यहां पर कुछ और फेंडर्स मुझे नजर आया है, यह वाले पर टैसला का लोगो बना हुआ है, बट यह स्पोर्टी है, तो यह लेते हैं, इससे भी बेटर ऑप्शन है, और इसको असेंबल करते हैं, देखते हैं, गाड़ी की लुक आ कैसे रहे है, उसके बाद में एक्स्रा चीज़े लाकर लगाने वाला हूँ, तो जैसे कि मैंने बताता है, मैंने दो पर्चेस कर लिया था, एक ये वाला, एक ये वाला, ये वाला लगा कर देखते हैं इस गाड़ी में, कुछ इस तरीके से, एंड कार दीरी दीरी ब्लाक बंति चार, वेट ए सेकेंड य हम लोग और असेंबल करते हैं, तो यहां पर ट्रंक मैंने पर्चेस कर रहा था, स्पोईलर वाला, ये देखो, ये कैसा लग रहा वाई, वैसे अमेजिंग लग रहा है, पूछने की जरूत नहीं है, और मैं हेडलाइट खरीदना भूल गया, सौरी, वो लगा दूगा दू गाड़ी की बॉड़ी खरीदना भूल गया, सौरी, अभी मुझे टैसला की टेल लाइट पर्चेस करनी है, यहां पर काफी अलग-अलग टाइप की ऑप्शन है, ये दोनों तो बहुत ओल लग रहे हैं, ये वाले लेटिस्ट है, तो इसमें डार्क या फिर रेड, एक काम क आपे, अब आई है गाड़ी में प्यारी लोग, अब बचें है रियर फेंडर, राइट और लेफ बोथ, तैसला फेंडर, इसको सर्च करते हैं, और देखते हैं क्या-क्या उप्शन है, अगर देखा जाए, सबसे महंगे वाले ये हैं, तो शायद यही बेटर होंगे, किसी इसको लगाने के लिए मुझे पहले ये वाले रिमूव करने होंगे, ये कौन सा वाला है, ये नहीं ये नॉर्मल, इसको अब परचेस करा था, वो मैंने भी टॉप पर लगा दिया है, कॉस इसमें ग्लास वाला रूफ भी है, गाड़ी का एक नया ट्रंक परचेस करके मैंने कितने घुसे में आगी अचानक से, या सही है, बट पता नहीं इसको देख के ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे सही से फिट नहीं हुआ है, पर इसका ओरिजिनल शेप ऐसी है, गाड़ी के डॉर्स रह गए है, और मैंने वो परचेस कर रहे है, तो कुछ नहीं करना है, मैंने डॉर, अच्छा मैंने रियर वाला कर रहा है, यह फोर डॉर का रहा है, टैसला का डॉर परचेस करना है मुझे, तो यहां पर सर्च कर लेते हैं, मुझे फ्रेंट वाला बस एक डॉर चाहिए, वो भी राइट साइट का ये, इस टोर को भी यहां पर लाके कर देते है फिट लेट्स को गाड़ी भी इस कलर की बन रही है बड़ बात में अपने सापसे से पेंट कर लूँगा विंडो मैंने खरीदी भी है सारी की सारी यहां पर लगाते जाता हूं सारी विंडो लगी बस राइट साइट की एक रहा गई टैसला की विंडो परचेस करने है मुझे वो भी राइट साइट की फ्रेंट टैसला फ्रेंट राइट डोर विंडो येस मुझे ये परचेस करना है और ये है फ्रेंट विंडो ये वाली भी एकदम आगे जो लगेगी एक बाक वाली भी मुझे चाहिए ये रिट्रंग की वि अब यार इसको देखके ऐसा लग रहा है कि जैसे ये ग्लो नहीं हो रही है बट ठीक है शाद हमें बस ऐसी फील आ रहे है लाइट की वजय से बट ऐसा है नहीं मिंस इन लाइट की वजय से ये लाइट तो सारी ओफ ही अभी बाइद वे गाड़ी अलमोस पूरी कंप्लीट हो एंड इसकी विंडो भी लगानी होगी अब बात आती है गाड़ी के साइड मिरर्स की जो की मैं परचेस करना भूल गया टैसला मिरर वेट इसको मैंने कर लिया है सर्च और अब देखते हैं यहां पर एक आगया लेफ्ट का एक आगया राइट का लग यहां टैसला का डैश पर नामसे निया क्या चलो कोई नभी वह देखता ओओ किस नामसे बट पहले यह दोनों मेरा लगा देता हूं दोनों साइड़ पल्ला हो गया राइट वाला भी फड़ा-फड से लगा देतें हैं यह को पुराना वाला तो नहीं लग गया ना कोई तीक है जो भी हो अभी के आए ना देखो गाड़ी के अंदर का काम मुझे करना है ये वाली लाइट मैने लगा मेरे पर चोड़ा ये लगा की लेफट वाली है यहाँ पर दू ऑपर लगाइना तो फोड़ा से अंदर सेम तो सेम यहां पर लगाते हैं उरेंज थोड़ा सपोर्टी लुक देता है ना Okay guys, तो गाड़ी almost पूरी complete हो चुकी है, बस मुझे ये देखना है कि अब इसके interior का काम मुझे और कैसे करना है, exterior के बाद बार ही है interior की तो, फड़ा फट से चलके interior में थोड़ी बहुत assemble करते हैं चीजे, ये एक left वाला seat है, जो लाना है मुझे, steering लाना है और गाड़ी हो मैं कोशिश करूँगा, ये देखो, आते ही, ये की seat पसंदा है और ये ही final है, तो ऐसी दो seat मुझे purchase करनी है, बट पीछे वालों के लिए तो एक अलग seat रहेगा, मैं rear यहां पर search कर लेता हूं, बाक साइड की जो seat आई है, वो कुछ आई है, कि अजीब है, ये पता नहीं य Staring यहां पर बहुत अलग-अलग type के Staring है, बट एक Supercar वाला Staring कुछ ऐसा होता है, तो ये ले लेते हैं, पहले इतना लगा के देखते हैं कैसी लुका रहे है, फिर उसके बाद हम लोग आगे काम करेंगे, यहां पर दो seat में लेकर रहा था, एक ही ये वाली लगा दी, लेफ पहले यहां पर जो नीचे के, ओके दोनों साइड के एक ही बार में लग गए, यहां पर यह देखो, अच्छा, यह चीज़े करनी है सेंबल, बट शायद इसके लिए ना, गाडी में यहां से निकालनी पड़ेगी, या फिर नीचे लानी पड़ेगी, एकदम ग्राउंड प यही तो मुझे लगानी है, let's go, यहां लग गए, and यह है अपना, इसके लिए मुझे यह वाला गेट भी निकालना पड़ेगा, यह वाला गेट हटाते हैं, assemble mode, यहां पर लगएगा front end, यह भी मेरे पड़ा हुआ है, दो तीन मैंने purchase कर रखे हैं, तो यह वाला लगा देता अब बचाए सबसे hard part, जो कि है engine, तो फड़ा फट से engine बनाना स्टार्ट करते हैं, इस engine को बनाने के लिए क्या नाम था, V6DH करके उस थाना है, तो इसका समान purchase करते है, सारा, समान करें ने से पहले मुझे पता करना हुगा कि आखिरकार इसका समान किस नाम से आता है, पहल आपर max engine V8 का है, मतलब बुगाटी में शायद W16 लगा होता, जो कि बहुत powerful engine है, और हम लोग वो engine इस गेम में भी नहीं create कर सकते, बाइदेवी हमें यह वाला engine मनाना है, उसके लिए और यहाँ पर आप लोग देख पारे हो, red वाला I think torque है, और blue वाला हमारा शायद से horsepower है, बाकि अभी मैंने यहाँ पर engine का नाम सही से पढ़ ले है, V6 ही है, सारा समान उसका same उसी नाम से आने वाला है, तो फड़ा फट से चलके सबसे पहले हो तो ना V6 का एक body खरीदते है, यह वाला engine block जिसे बोला चाता है, यह purchase कर लेता हूँ, और यह क्या भी एक करके मुझे स समान ची होता है, मैंने सारा का सारा purchase कर लिया है, चलो बाई, तो सबसे पहले यहाँ पर engine को लगाता हूँ, कुछ इस तरीके से part mount, और यह लग गया engine block, यह देखो बाई, कुछ इस टाइप का अपना engine बनने वाला है, यहाँ पर fuel filter लगा, ओ, यह ठी, पुराने वाला fuel filter कैस बचा हुआ था भाई, बैस की इसको निगालो अभी के अभी, पूरी लुक कराप कर दी, चमकती धमकती चीच पर कीचड जैसी चीज आके पढ़ गे बही सीधा, यहाँ पर जैसे नहीं सबसे पहले मैं कोई ना टॉप चीज लगानी होगी, यह लगेगा, fuel filter यह रहा, इसक बचान का नाम है V6 और लास्ट ने में लामव में लगाया था वो V8 था और वो बहुत बड़ा एंजन था उसे बनाने में हालत खराब हो गी थी, बागी ठीक है यह इसली बन जाएगा पस चीजे होनी चीज यह पर क्रैंक शाफ की बेरिंग अभी मेरे पास मिस है, तो यह लेकर आनी है, फ्लाइवील लेकर आना है, तो फड़ा फड़ से परचेस करते हैं, क्रैंक शाफ बेरिंग कैप, तो यह मुझे टोटल शाथ से 10-12 चाहिए होंगी, क्योंकि दोनों साइट से लगेगा है, यह मैंने परचेस कर लिया है, अभी इसको मैं लगा देता हूँ य यहां पर लाकर असेंबल करते हैं, मैंने गलती से इसको रोटेट कर दिया था, वापे सीधा कर देता हूँ, ठीक है, यहां पर लगए पुली, यह कर दिया से टाइट, बाक साइड में लगा फ्लाइवील, और यह कर दिया इसको टाइट, शायद यह टाइट करने के जरूत इस पर एक क्लच प्लेट लगेगा, जो मार पास नहीं है, क्लच प्लेट यह वाला, यह कर दिया, इसको यहां पर असेंबल, और राइट, अभी मुझे एक ऐल फिल्टर चाहिए, वागे एक आम तो मेरे पास होगा, वी सिक्स का, मतलब जितनी चीज़ों पर वी सिक्स और यह कितनी खतानाक सी मोटर है, आइडल रोलर ए, इन आइडल रोलर ए, ओ, दो लगने थे क्या, वेट, मैं A और B, दो अलग अलग खरीद के लाए हूँ, बी वाला कहीं लगेगा, या फिर मुझे वापस सेल करना होगा, या पैसा बरबाद, मुझे उसे वापस सेल करना होगा, इन यहाँ पर लगना है, क्लच प्रेशर प्लेट, पहले तो दो आइडल रोलर परचेस करता हूँ, क्लच प्रेशर प्लेट भी ले लेते हैं, एक और एक यह बेरिंग भी ले लेता हूँ, एक ओल फिल्टर भी मुझे चाहिए था, यहाँ पर तो बहुत सारे हैं, बट शायद से अपनी गाड़ी में, गाड़ी के एंजिन में V8 लग जाएगा, दुबारा से बहुत सारा आइटम परचेस करा है, लगा के देखते हैं, यहाँ पर लगा, ओ, ओ, V8 नहीं लगेगा, यहाँ पर लगेगा 16 वाला, ठीक है, मैं दूसरा लागे लगा दूँग जब तक यहाँ पर आइडल रोलर जो मैंने परचेस करा था, वो लगाते हैं, यही है, गाइस, देख लो, वो में चीज जो गाड़ी को चलाती है, इसके बारे में सची में पता होना चीए, वोटर पंप भी परचेस करा था, वो भी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, अगर तो जो बेरिंग मैंने परचेस करे था, वो यहाँ लगे और धीरे-धीरे करके हमने अपना इंजन अभी कुछ भी नहीं कंप्लेट करा, अभी काफी सारी चीज़े लगनी है, 16 वाला ओइल फिल्टर, एंड मेरे को 6 पिस्टन खरीदने हैं, जैसा कि मैंने बताया था, V6 इ इसी ली लगा पाऊं, ये वाली साइट ठीक है, कुछ स्पेशल पार्ट माउंट कर देते हैं, जैसे कि मैं ये ओईल फिल्टर लाएं, 16 वाला ये लग गया, अभी इससे ओईल फिल्टर होते रहेगा, अब मुझे यहाँ पर लगाने है पिस्टन, ये है वाला पिस्टन, यहाँ पर इसके साथ मुझे रिंग रखनी है, यप, तो ये रखी मैंने रिंग, और ये बन गया है अपना पिस्टन विद रिंग, ये लग गया यहाँ पर, सेम डू सेम मुझे सब के साथ ऐसी करना है, यहाँ पर ये रिंग लगा, ये बन गया, ऊपर की तीनों हो गए है अब बस मुझे यहाँ पर से कवर लगाना है, एंजिन हेड को, और वो बात का काम है, पहले पिस्टन, मतब जो अभी एंजिन का अंदर का काम हो रहा है, उपर की तो इसली लग गये था, अभी मुझे एंजिन रोटेट करना होगा, एक काम करता हूँ, मैं खुदी उदर च कर देता हूँ, अभी तो इंजिन देखने में बहुत चोटा लग रहा था न, अभी देखना एक ऐसा तॉप बन जाएगा न, इतनी बड़ी देखते रह जाओगे, छोटी छोटी सी इतनी सारी चीज़ें है, बस बस में लगती जाएगी, टाइट कूती जाएगी, और बनत करनी है, और इसको मुझे यहाँ पर लाके लगा देना है, इसको यहाँ पर डायरेक्ट चलते है, पार्ट माउंट, और यह लगेगी यहाँ पर, एक लगई और इसके नीचे भी एक लगेगी, और एक लास वाली लगेगी, ऊपर यह हो गया, अब मैं यहाँ पर इसकी जो रोटेट करना था थोड़ा सा, क्योंकि काफी जगा पर मैं यूज नी कर पा रहा था चीजे, तो यह अभी फटा-फट से यहाँ पर लगाते हों, चलते हैं, एक लगेगा कुछ इस टाइप से, और सारे नट टाइट, डान, एक आएगा, इसके ओपर हेड कवर, और यह भी मेरे पास है अभी, बट ऐसे मेरे को ओर चाहिए, चलो खैर, यह कवर हो चुका है, यहाँ पर एक और बेरिंग, और इसे टाइट करने के बाद, इसके ओपर भी एक कवर आएगा, यह रहा, भाई, कितना हाड होता है, एक एंजन को बनाना, वैल, यहाँ पर एक इंटेक मैन मैनिफोल्ड लगेगा, यह भी टाइट करने, आठाट नट से, अब यह इसके ओपर लगेगा, इंटिक मैनिफोल्ड ए, वी 6B, यह भी लगा देते हैं, इसलिए, इसलिए मैं एंजन पहले नहीं बना था, बाकि यहाँ पर एक थ्रोटल लगेगा, यह तो बहुत इसलिए लग जाएगा इसमें, बस चारी नट है और एकदम बाहर की तरफ हैं, अब बैक साइड में आता है थर्मो स्टाइट, इसको भी पड़ा पड़ से लगा देते हैं, थर्मो स्टाइट के लेफ्ट में आता है, एक्स मैनिफोल्ड वी 6B, भाई, इसमें बड़े सारे नट है इसके लेफ्ट साइड में आता है अब पावर स्टेरिंग पंप V6B, अल्राइट, अब यहाँ पर लगें कैम गेर, और यह शायद से मेरे पास एक ही था ना ठीक है, तो मुझे भी ऐसे तीन और पर्चेस करने है, और एक आइडल रोलर एक और लेना है, कैम गेर पर्चेस क और यह लग गया थार्ड, और यहाँ पर लगाते है, आइडल डोलर ए, और इसको कर देते है, टाइट, और समझतों, एंजिन बस कम्प्लीट हो चेगा, वटबी जैसे यहाँ पर यह देख रहे हो ना, यह लगेगा, पता नहीं से क्या बोलते है, सर्पिन्टाइन, ठीक है यह लगा देते हैं, शाइट से यह पूरा एक चेन है, जैसे आप कह सकते हो, और यह प्रोपर घूमेगा, टाइमिंग कवर लगा देता हूँ, इसको भी पूरा कवर कर देता हूँ, और अभी दिखना है, एंजिन बन के पूरा पैक हो जाएगा थोड़ी देर में, वी सिक् आपको लग रहा होगा, एंजिन जैसे कम्प्लीट हो गया है, बाग यह रही आइडल रोलर हीगा, कितना जादा यूज है, फ्यूल रेल वी सिक्स बी, टॉप साइट पे लगनी है, इसको भी लगा दिया, इसके अंदर लगी फ्यूल रेल वी सिक्स बी, एक और फ्यूल र बागनी का इंजन था यार, यह तो फिर भी टैफ लगा है, आइडल रोलर बी, अब जाकर इसका यूज है वाई, डान, तो समझ लो इस साइट से एंजन हो गया है, उपर अभे यह कैम शाफ कैसे रह गया, हाँ, चार थे न, टोटल मैंने तीन ही करें है, चलो इसको भी कर टाइट रिएंड इसका कवर लगा जेता हूं यहांपर, एंजिन हेड कवर वी 6 B, एंजन हेड कवर वी 6 B, लगाया और इसको पर भी एक कवर और जाने है, नहीं, इसको पर पाइप जाएंगी नहीं, ओ, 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 कोगया यह, यह, एंजन कंप्लिट हो चुका ए, एक काम करत तो भीया यहां पर अभी यह इस पर आ चुका है बट हमें शाहर से दिखनी रहा अब मुझे इंस्टॉल इंजिन इंटु दी कार या फिर पुल आउट कार में लग गया है क्या डारक लगी ओ गार में इंजन आ चुका है यह देखो यह रहा इंजन प्रॉपर आगया बाई वे 6 आगया एंड गेर बॉक्स तो निकाला है नहीं था न हमने गेर बॉक्स है न आगया होगा ठीक है बाकी यह देखो टैसला की सारी की सारी बैटरी जो कि मैंने शाहर आपको पहले नहीं लगानी होगी बट या जैसा की बता रहे कि मुझे पहले कार को लिफ्ट करना होगा इससे लगाने के लिए तो थोड़ा सा और उपर मैं इस कार को उठा देता हूँ ओके, तो अभी कार यहाँ पर आ चुकी है और अभी मुझे इसके अंदर लगाना है तो यहाँ पर चलते हैं, पार्ट माउंट पे देन इसको यहाँ पर माउंट कर देते हैं, कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर यह मस्ट एकदम बॉक्स लग चुका है बाकी सारी चीज़े फुल ओके है सस्पेंशन लगाते हैं, तो यहाँ पर लगने वाला है रियर अक्सल नकल, ओके मेरे पास एक अच्छी कंडिशन का भी है, बर दूसरा वाला रिपेर नहीं हुआ था चलो कोई नहीं, एक साइट का तो काम हो जाएगा इसके उपर लगेगा, वील हब जो कि हमने निकाला था और इसको करना है मुझे टाइट तीनों तरफ से फिर उसके उपर लगने वाली है एक यह ब्रेक डिस्क जिससे अपनी गाड़ी रुकेगी अब इसके उपर लगेगा ब्रेक पैट्स ब्रेक पैट्स के उपर लगेगे ब्रेक क motherf लोकर लगते हैं कुछ इस टाइप से योज और इन दोनों को टाइट कर na है अब इसके बीच में लगीगा वील हब की बेरिंग बट अपने पास से खराब वाले है तो मैं को चारो खराब है रिपेर नहीं होती नो प्रॉब्लम बहुत सारा समान में को खरीदना है तो ये भी पर्चेस कर लेते हैं तो ये है वील हब बेरिंग टोटल चार पीस यहां पर खरीद लेते हैं इसके उपर लगएगा Upper Suspension Arm एड़ इसमें कंबाइन होगा Rubber Bushing जो कि एपनी सारी खराब है तो Rubber Bushing भी धहर सारी लेनी है और इसके साथ में अचछो दो Rubber Bushing के साथ लगएगा तो फिर मैं काम करता हूँ कि खुप सारी Bushing खरीद लेता हूँ अब मुझे यहाँ पर यह rubber bushing के साथ मिला के लगा देना है कुछ इस टाइप से यह लगा दिया एंड इसको कर देना है tight टोटल तीन यहाँ पर बोल थे जो कि मुझे इसमें लगाने थे एंड बारी यह bottom वाले rubber bushing की तो फड़ापट से इसको भी लगाते हैं और इसको भी मैं फड़ावट से tight कर देता हूँ अब बारी आती है यहाँ पर शॉकर्स की जो कि अपने पास खराब वाले हैं यानि मुझे नया चाहिए होगा नया बनाने के लिए मुझे यह तीनों चीज़ चाहिए है डबल wishbone shock observer rear तो दो मेरे को आगे के लिए परचेस करने है क्योंकि 4 टायर में लगेगा यह एंड दो मेरे को पीछे के लिए परचेस करने है तो चारो के लिए मुझे ना यह observer cap चाहिए होगी तो यह मैं 4 ले लेता हूँ और मुझे चाहिए होगे spring मुझे मालूम नहीं कोन सी वाली spring लगेगी, यह होती है, okay, front की अलगाते है, back की अलग, तो दो front वाली लेते हैं, and दो मैं ले लेता हूं, back वाली, okay, मुझे भी जरॉत पड़ेगी spring puller की, क्योंकि जो shocker है ना, इसको combine करने के लिए ये tool चाहिए, ताकि मैं सारे parts को एकदम compress क करके join कर पाऊं, तो front वाली के लिए मैंने ये वाला cap purchase करा था, यहां से ये एक तिको कुछ इस तरीके से बन जाएगा, then मुझे इसको यहां पर roll करना है, okay, तो यह अपने आपी थूरी दिर में compress होकर मेरे पास आ जाएगा, let's go, बस मुझे इसमें रखना होता है, ठीक है, तो यहां पर दुबारा से ये वाला रखते हैं, ये वाला रखते हैं, then इसको बना लेते हैं, all right, तो ये भी बन कर आ चुका है, ये वाला भी बना लेते हैं इस तरीके से, okay, अब एक और बचा है, last one, यह है अपना rear वाला, done guys, तो चारो शोकर्स यहां पर बन चुके हैं, फड़ा-फट से चलके इने गाड़ी में लगाना है, start करते हैं, काफी मज़ा आ रहा है अब में गाड़ी बनाने में, क्योंकि जब मैंने first time lambo करी तो बहुत problem होता है, इतनी सारी चीज़े थी, पर अभी काफी कुछ समझ आ गया है, okay, समल लो left side सब कुछ हो चुका है, एंड मतलब एक वील बनाने के लिए मुझे टायर एंड अलोय चाहिए होंगे, left side fully done, अब बारी है, यहाँ पर एक वील लगाने की, एंड वील बनाने के लिए मुझे चाहिए होंगे टायर एंड रिम्स, बाकि एक बारी मैं साइस देख लेता हूं, कि जो टायर इसके बाकि और भी काफी सारी चीजें वह मैं देख लूँगा, बाकि रिम्स मुझे अपने हिसाप से देखने है, 17 साइस लेके चल दें, तो सबसे बहले चलके एक रिम सेलेक्ट करते हैं, 17 साइस का, वैसे तो मेरे को बहुत ही मुश्किल से इसमें से कुछ पसंद आने वाला है क्योंकि थोड़े वह उतना ओल्ड हो गए है, आजकल की कार्स के हिसाप से, बट फिर भी मैं एकाट डिसाइट कर लेता हूँ, थोड़ा हैवी, अच्छा सा, ऐसा भी नहीं है, जादा पुरान ही नहीं है, बट टैसला के हिसाप से देखा जाए, तो ये काफी जादा प्या से पांच कर देता हूँ, खतरनाक वाला मोटा ही नहीं हो जाए, तो ट्राइ करते हैं, बाके भी मैं को चलके टायर सिलेक करना है, एंटायर यहां पर बहुत अच्छे अच्छे हैं, ये तो प्रॉपर रेस्ट्राक वाला है ये वाला जो आप देख पा रहे हैं ये वाले ल से तो इसलिए अब मैं 17 वाले ले रहा हूँ, एक बेसिक 17 के मैंने रिम ले लिया यहां से, अब मुझे चलके यहां पर वील बैलेंस करना होगा, मतलब टायर को बनाना होगा, तो सबसे पहले तो मैं को यहां पर इंस्टॉल करने है, ये ये वाला है अपना 85 वाला और इसम मैं ये वाला टायर लगा के देखता हूं होता क्या है, ओ भाई, ये अच्छा लग रहा है यार, पता नहीं, 80 से क्या मतलब है, 80 का कैस मुझे कॉमें जरूर बताना, बट टायर देखो, इसमें एकदम प्रॉपर बन कर तो आया है, ऐसमेर को लग रहा था प्रॉब्लम आज अच्छ चलेगी, तब तक यह रहा है, मैं यहां पर एक और भी लगाता हूं एक से किदम यहां पर भी टायर लगाना है, लॉल, मैं एक ही टायर खरीद के लाया हूं क्या, यह वाला मैंने खरी देता ना, ये तो अभी इसको फटाफट से पर्चेस करते हैं, थिकनेस ठीक ह एंड मेंको टोटल चार खरीदने हैं से नहीं चार नहीं अब तो तीन लूँगा ना ओल्राइट तो भी फटाफट से और भी टायर बनाता हूं यह लगाया यह लगाया बन गया एंड जब तक इसको निकाल ले तो हमाई यहां से और इसको ले जाकर लगा देता हूं अपनी क अ हलो अब वेट अब मुझे लग रहा भाई यह गाडी में किती जाता प्रॉब्लम है या तो यह जो मैंने लगाया ना लेफ्ट बोडी विंडो यह बड़ा खराब लग रहा है इसको जैसे गाडी की लुक खराब हो रही है उसको मैं हटा रहा हूं बट या उसको नहीं ल है तायर का साइज ना मैं थोड़ा सा बढ़ा कर लाता हूं तो मैं समझ गया मुझे क्या कह चाहिए तो मैं टायर पट चिस करके गया था यहां से 78 का जो कि थोड़ा सा बढ़ा हुआ तो इस बार मैं 17 कर रहा हूं इसको कर देता हूं 205 प्रोफाइल को अन फिफिटी कर इसको एक perfect size देने के लिए let's go test करते हैं और जैसा कि मैंने का था अपनी कार अब एक must look लेने वाली है क्योंकि टायर के जो size of perfect आए है तो अभी एक बनाया फड़ावट से चारो बना लेता हूं खरीद के तीन और लेने हैं यहां से 17 size and यह होगा 50 दन सेम फ्रॉम 17 205 एंड प्रोफाइल होगा 55 ओके आगाइस दिको मुझे मालूम है कि जो टायर से नहीं यह और भी जादा चोड़े किये जा सकते हैं तब भी इस गाड़ी को बहुत अच्छा चला पाएंगे बट या यार हमें कुन सा बर्न आउट करना है तो इतने जादा ह अभी थोड़ा अच्छे से कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं अभी यहां पर चारो टायर बना किने गाड़ी स्टार्ट करके देख लें तो जैसे मर्जी लगते रहेंगे बागे ठीक है यहां पर 205 वेट कहां चाला गया यह वाला यह लगाना है मुझे यहां पर 205 काई की व लगना बाकी है तो चलते हैं पार्ट माउंट के लिए राइट साइट का रियर एक्सल लगाना है जो की खराब है तो इसलिए मैं दूसरा परचेस करके ले आया हूं इसको यहां पर लगा देते हैं यहां से रियर सस्पेंशन आम लग जाएगा इस पर दोनों बुशिंग यह लगा दिया इसको टाइट करते हैं कुछ इस तरीके से बारी है बॉटम वाले की बॉटम वाला भी खराब है बॉटम सस्पेंशन आम बी बॉटम सस्पेंशन आम बी तो यह पर चेस कर लेता हूं मैं और यहां पर लगा देते हैं इसको फड़ा पर से बुशिंग के अभी एन्यां पर लगेगा वील्हप वीलक्व को टैट करने के लिए तीन बॉल्ट कसने और उसके उपर आएगी ब्रेक डिस्क यह लगा दिया ब्रेक डिस्क पर आएंगे ब्रेक पैड जो कि मेरे पास तुछ ज़्याद ही हो गये हैं यहां पर लगाने ब्रेक कैलिपर च के साथ लगेगा यह ब्रेक कैलिपर सिलेंडर नों mix होके और फिर इनके टाइट करने यहां पर अंदर जाएगी बेरिंग कुछ इस ताइप और तो यहां पर मुझे से टाइट करना है और रियर ड्राइव एकसल भी खराब है रियर ड्राइव एकसल भी घृत यह शाइब यह दिखो अभी problem हो जाती ही last time के तरह सारी चीज़े लगी बट गाड़ी में न स्टार्टर लगना बाकी है मतलब पूरी गाड़ी बना दी बट स्टार्टर ही नहीं लगा है जिससे गाड़ी स्टार्ट होगी ओके तो यहां पे लगेगा है स्टार्ट वी एट एंजिन का तो इसको लगा के फड़ावट से टाइट करते हैं डान समझ लो back side अपनी पूरी complete हो गई है मुझे नहीं लगता यहां पर अभी कुछ भी बाकी रह गया है अब चलते हैं फ्रेंट साइट पे बट हाँ जाने से बहले एक वारी ना दुबार अटेस्ट कर ले तो हम back side सही में हो गई है ना सही में हो गई है अब चलते हैं आगे फड़ा फट से यह वाला टायर भी यहां पर इंस्टॉल करते हैं बट उसके लिए मुझे काफी सारे पार्ट्स पहले आपर मांट करने होंगे जैसे कि यह हो गया फिर उसके ओपर यहां पर आएगी नकल कवर कवर के उपर आएगा वील हब एंड वील हब के उपर आएगी ब्रेक डिस्क और इसके उपर आने वाला है ब्रेक पैट्स फिर इसके उपर आएगा कैलीपर मुझे सब कुछ रट गया भाई अभी सही में यह लगा दिया इसके बाद आएगा बेरिंग ओल राइट तो यहां पर बस मुझे लास् सकता हूं ग्यराज एंट्रेंस ए ओके रियर वील साफ डिफ्रेंट साइड लॉल कौन से टा कुई गलट टायर लगा जेगा और वेट यह तो रही गया वाई सबसे में चीज राइट बूडी विंड़ो ए अब जाकर पीछे से तो गाड़ी कंप्लीट हो गई है बट टायर साइस का मैं समझ नहीं पा रहा या तो मैंने आगे चोटे लगा जिया पीछे बड़े कार का स्टेटस चेक कर लेता हूं एंड देखो हर जगा सब कुछ हो कि है बसी जो बैटरी है ना वही रेड हो रखी है और सारी बैटरी दिखा रहा कैम गेर वीशिक्स भी कैम इसा इसा नहीं होगा में सबसे जाते जाते बड़ी प्रोब्लम माई गई सबसे पहले मुझे तो इस गाड़ी निकालना होगा दुको सारी बैटरी यहाँ पर थी ना इन सब भी निकालना पड़ेगा क्या मैं ये बैटरी चार्जर का यूज कर सकता हो कांच लगा यह रहन चार्ज बैटरी अभे यार एक एक करके लगानी पड़ेगी क्या वह यह तो बड़ा टाइम लग जाएगा मैं नहीं खरीद रहा हूं मैंने बीस बैटरी इस नहीं खरीद लिया मेरे को इतना टाइम का पुरानी वाली सारी बैटरी में रिमूब करने वाला हूं क्योंकि इने अगर देखा जाए ओके है यार मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने शायद एंजन में यह सारी चीजे नहीं लगाई है जैसे कि इगनीशन कॉयल मेरे साब से एंजन का पार्ट है और काफी सारी चीजे स्पार्क प्लग वगरा में को लग रहा है एंजन में मिस हो गया है और हटा दिया है यहां पर लगाना है नहा वील कुछ इस तरीके से यह वाला जो वील है इसका साइस क्या रहा है 205 17 यह परफेक्ट है अभी अपना कार मूव हो जाना चाहिए किसी दूसरी जगा पे गिराज एंट्रेंस ए पे चले जाब रियर वील साफ डिफरेंट साइस इसको मैं बैलेंस करके यह लगा सकता हूँ 205 55 r 17 यह चलेगा शायद इस पेशली जीरो वाला जिसका नहीं 50 वाला लगाएंगे हम 50 वाला था हमारा चलो होगया यह इसको यहां से मैं पिक करता हूँ 80 50 वाला है यह लगा के देखने वाई क्या है साब बैठता है यहां पर करा प्लेस यह है 17 80 50 लेट्स को और राइट तो यहां पर टायर लग चुक है प्लीज कार मूव हो जा वरना मैं चारो टायर निकाल के फाक दूगा और सब दुबारा बनाऊंगा यस कार मूव हो गई यह लिए पॉला टायर में गडबाटियोर वेट क्या ख़दानाक लग रहे है यह एक सुक इन अब यह लिए उन दिखत है यह देखेंट को यह लग नहीं चाहर को थे लिए नहीं आप उत्यायाँ पाएगा एंजिनमें प्रॉब्लम था क्योंकि तो प्लीज हो जाही हो को क करना पार का इस निए है पता नी स्टार्ट हुआ निक्टरिक्स है लहाँ कुछ क्या भी नहीं सकता में इसको ने काम करते हैं कह रहा था ना वो यह वाली है यह मिस्ती मुझे नहीं खरीद के लगानी है तो इसको फड़ा फट से लगा देता हूं मैं जो एक चोटा था उसके लिए थोड़ा वो समान और ले लिया ताकि मैं उसको बना पाऊं यह वो टायर तो यह अपना बनते रहेगा जब तक हामिर को अपनी बाकी गाड़े का काम करना मुझे घेरबॉक्स उतारना होगा यार अभी बस मुझे ना अन्मांट करना यह वाला वी रिमूव कर दिया नया वाला वी बिशायाद अब तक बैलन्स हो चुका होगा यह तो फड़ा परसे को ले कर चलते हैं यहां पर लगा के पहले व क्योंकि इसको चलने में मैं अल्रेडी दू बारी फेल हो चुका हूं वैसे अगर आप सामने से देखोगे ना रुको मैं दो नो डोर खोलता हूं यह देखो बाई कितिनी जादा डेंजरस लगए है सिफ़ सिवे कि विज़े से पूरी कार की लुक चेंज होगी लेट्स को भी से गाड़ी में बाटते हैं प्लीस स्टार्ट हो जाहिए हो वेट अभी कोई आरा रहा है मैं एक लिकिनी से मालों ड्राइव के लिए लेकर चलू तो क्या आरा रहा है यहां पर दिर इस स्पार्क प्लक मिसिंग फॉम का वेट इंजन तो मैं प्रॉपर कंप्लीट करा था ब दिटेच करके मैंने कार का एंजन बाहर निकाल दिया है अब फड़ा फट से इसको मेरे को यहां पर लगाना होगा कुछ इस तरीके से अब मुझे देखना है कि आकर प्लक ये मेरी गलती है यह देखो यहां पर प्लक लगने थे यह सारे प्लक मिस है शायद से इंजन अभी कंप्लीट भी नहीं हो था उसमें भी बहुत सारे एर फिल्टर वगरा भी लगने है क्या यार टोटल छे स्पार्क प्लक लेते हैं और फड़ा फट से इंजन का बचा कुछा समान है वो मुझे उसमें लगाना होगा ओके तो यहां पर एक स्पार्क प्लक लगा दिया इसके रोड की कैप लगानी है खुब सारी तो मैं यहां से पर्चेस कर लेता हूँ आइधिंग 12 में काम हो जाएगा मैं खाली-पीली खुश हो रहा हूं वह इंजन कंप्रीट हो गया इतना सारा काम बचा है ना अभी इस एंजन में मतलब खतम ना होना भी जल्दी एर फिल्टर को गहरा तो यार मैं भूली गया था सची में चलो भाई रोड कैप यहां पर लग गया इसके उपर आएगा यह लगा दिया और यह लगा दिया चार तरफ से नट अभी एंजन कंप्लीट हो चुका है काश इसके इंदर अभी कोई काम बाकी ना रह रहा हो बट एक बारी मैं इस एंजिन को लेकर चलता हूं और कार में इंस्टॉल कर देता हूं लेट्स को इंस्टॉल और यह लगा दिया अब पता करते हैं कार का स्टेटस की क्या क्या चीज़े रह रही है बहुत सारी फ्यूल फिल्टर वगरा यह सब क्या है इतना कुस्तो था भी नहीं भाई अपना एंजिन गेरबॉक्स से कनेक्टो और उसके पीछे लगेगा स्टार सब कुछ के करके अभी मैं गाडी को लेकर आगया हूं प्लीज यार स्टार्ट हो जाए से मत कर वाई कसम से बहुत जी जान लगा दी चोटी मोटी चीज़े जो मिस्टेक हुई थी वो भी मैंने कर दिया है और प्लीज इस बारी चालू हो जाहिए स्टार्ट का लेट्स गो गाइस फाइनली गाडी स्टार्ट हो चुकिया वाई सची में बिल्कुल विश्वास नी हो रहा है अभी रुख जाओ अभी मैं गाडी को अभी टेंशनी है सबसे पहले अब उतर जाओ भाई से फाइनली भाई हमने कहर दिखाया गाडी चालू हो चुकिया अब इस कार को मैं सीधा भेजने वाला हूं डाइनो पे टेस्टिंग के लिए या फिर एक काम करते पहले ना गाडी पेंट करते हैं लेट्स को डाइनो पे बाद में अभी मैं गाडी को सीधा पेंट शॉप पर टाइप है यह रेड भी में अच्छा लगेगा सबसे चाहता प्रीमियम कलर इस टाइम पर मुझे क्रोम ही लग रहा है अगर मैं यहां से करू तो थोड़ा कैमरा एंगल भी चेंज हो सकता है यह देखो अब ट्यार इसमें ना कार का ना लोगो सई से नजर आ रहा है ना कु लोड़ा अच्छा व्यू तो आ रहा है कार का बट काशिर टैसला का लोगो ब्लाक हो पाता ना फ्रेंट वाला तो बहुत प्यारी लगती कार वैसे अभी भी मेरे को बहुत ऑसम लग रही है बस अगर मैं इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी ब्लाक नी मेटालिक को चेंज कर स अब इसके वगल वगल लेट्स को इस कार को ना भी फड़ा फट से मैं लेकर चलता हूं लिफ्टर सी पे डन तो कार चले गई है लिफ्टर सी पे और कुछ इस ताइप की लुक आ चुकी है कार की भाई क्या लाए थे हम लोग इसको जोंक्याट से और क्या बना दिया है गाड़ी एक दम ओके हो चुकी है अब इस कार को मिलेकर जाना है डाइनों पर वेट वीट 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 गाइस अभी सब हो गया लेकिन गाड़ी का साइड मेर कहां चाला गया मुझे यह नहीं समझा रहा पता नहीं कम मैं निकाल लिए मैंने और मैं इसको लगाने वाला हू ओके तो अभी मिरर चेंज ओकर आ गए हैं दोनों मिरर ग्रे ओकर लग गए हैं इसके एंजिन में मुझे ओइल फिल का प्लग डूड़ना पड़ेगा वहीं से और जाने वाला है यार मुझे पता नहीं था एलेक्ट्रिक कार में इसकी जुरत पड़ेगी बढ़ ठीक है यह फिल हो जाएगा और फिर हटा दूगा खताब होने का नाम ही नहीं ले रहा था लेट्स गो गाड़ी हो चुकी है मेरे साब से टेस्ट्रैक पर जाने लायक ओके गाड़ी वहां पर पहुच गई है और अभी मुझे टेस्ट पात अच्छा सॉरी सॉरी मैंने डायना उने टे सबसे नहीं है तो इसके अंदर हमारे साब से सबकुछ होने वाला चालो किया है संद करता है पात को मुझे नहीं पिलीज ए अब में को आगे चलानी है अब फ्रेंट की suspension चेक हो रहे हैं ठीक है तो मुझे का करना ब्रेक मार रही है लेट्स को ब्रेक मैंने मार दी के front suspension भी चेक हो गए रियर suspension रहे है अब इसके बाद यानि गाड़ी पीछे से बोट अगड़े जटके देने वाले लेट्स को यहाँ पर बाड़ी पोच चुकी है और बाक वाले suspension पीछे वाले जो दो टार्राइस को यहाँ रियर सपेंशन वह भी चेक हो गए एं गाड़ी क् सारे के सारे टेस्ट हो चुके हैं अब बस मुझे इस कार को ना एक ट्रैक पे चला कर देखना है कि आखिर कार वहाँ पर इस कार की कैसी परफॉमेंस आने वाली है लेट्स को फटाफट से गाड़ी के अंदर बैठते हैं गाड़ी चल गी वही बहुत बड़ी बात है यार क्योंकि मेरको यह एक इलेक्रिक कार है इसके कार जो हमने पहले लैंबो बनाए थी उससे बहुत डिफरेंट चीज़े थी इसमें इसमें थोड़ा बैटरी वाला सिस्टम था और भी बहुत सारे चेंजिस थे जो कि हमने कर दे ठीक फिलाल अभी इसको टेस्ट ट्राक पे लेकर चलते हैं और राइट गाइस तो यह मैं अपनी कार को रेस्ट ट्राक पे लेकर आ चुका हूँ और अब बारी इसको ट्राइ करने की वैसे एक चीज़ में पहली बता दे रहा हूं इस गाड़ी में हमने पतले टायर लगाए हैं तो जितनी भी हाइस्पीड वाली कार्स होती है इसमें जब तक चौने टायर नहीं लगते ना यह अच्छे से ब्रेक मारती है ना ट्राइक वाली कार नहीं है मतलब इसे नॉर्मल सिटी में चलाना हाइवे वे चलाना फुल ओक है क्योंकि जैसे में लोग इस पर टाइट ब्रीक मार रहे है ना यह कार ओटोमेटिकली टर्न हो रही है अभी पूरी टर्न हो यह मैंने नहीं करी थी तेजी स्पीड पर ब्रे टेस्ट यहां पर हो रहा है गाड़ी का जसमें यह 1000 परसंट पास हो जाएगी तुम्हारे वाई ने स्पेंशन का काम भाई बहुत अच्छे से कर रहा है वो भी दो बार एक बार प्रॉब्लम आगी थी कुछ तो लेट्स को गाड़ी चीज चलना है मैंने से हेंड्री यह भ लग रहा है जैसे यह थोड़ा डामेज खाके तूट के इंदर हो गया है अगर यहां तो मैं इसको ब्लाक कलरका कर दूं तो अभी बहुत प्यारा लगीगा क्योंकि टैसला का जो इतना प्यारा सा लोगो है वो भी सही से नजर नहीं आ रहा है यहां सब होगे गाड़ी का अफ्रोड टेस्ट मुझे पता है यह उसके लिए नहीं है बट फिर भी पहले कहता टेस्ट्राक पे अब जाओंगा रेस्ट्राक पे और देखते हैं क्या होता है भगा दूंगा भाई अपनी कार को सच्छी बता रहा हूं भी बहुत तेच्छ लेट्स को स्पीड फुल जैसे हो रहे है जब काड़ी ब्रेक में ले पारे ना इन सब के पिछे का रिजन टायर है मैं हैंड ट्राय करता हूं ठीक है और मुझे लगता कि यह कार एक रेस्ट्राक कार है जो कि मैंने शुरुआत नहीं बोल दिया था बट ठीक है कार मेरी पास होगी है अर्टैस में व पर हड़ जगा टेस्ट करा और एक आर पास हो गए बाकि इस कार के बुरी चीज यहीं है कि बस यह जितनी तेज आवाज निकालती है ना उतनी देश चल दीन है फिलाल यह देख रही हूं वान सिक्स्टी यह से प्यार से पोच रही है ना एकदम प्यार से पता भी नी चला तुए नहीं ले जाओंगा क्योंकि में को पता सामने जाके ठुक जाएगा भी चुप आप से पनी कार को यहां पर खड़े कर देते लेट्स को फूल क्या प्यारी लुक आरी है तो चलो ग बहुत सारी प्रॉब्लम से बढ़ हमने फाइनली कार को चला दिया और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि इस के में बहुत जादा डीप इंफॉर्मेशन है हरे कार की मोडिफिकेशन उसकी मेकिंग को लेकर तो आप लोगों ने आज वो देखी लिए वगा बा कॉमेंट्स में जाके जरू बताना कि नेक्स कार हमें कौन सी बनानी चाहिए तो कॉमेंट कर देना बाकिये मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई